हेलो बच्चों, स्वागत करता हूं आप सबको। तो यहाँ पे हम बात करेंगे कि अभाज्य गुणनखंडन के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अभाज्य गुणनखंडन, सो गुणनखंड और गुणज, ओके, गुणनखंड और गुणज को मैंने आपको पढ़ाया था, लेकिन यहाँ पे टॉपिक थोड़ा सा हटके है। गुणनखंड और गुणज तो है ही, साथ में हमको क्या करना है, अभाज्य गुणनखंड को निकालना है, ठीक है। सो अभाज्य गुणनखंड को कैसे निकालते हैं उसको हम देखेंगे। और यहाँ पे आपको मैंने दो पार्ट किया है, दिख रहा है होगा आपको, दो पार्ट किया है, तो दो विधि आपको मैं सिखाऊंगा अभाज्य गुणनखंड निकालने का, दो विधि आपको यहाँ पे सिखाऊंगा। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले वाला यहाँ पे आइए, पहला इसको मैं मिटा देता हूं। पहला क्या दिखेंगे, इसको मिटा दिया, ठीक है। आपको कैसे करना है, तो पहला संख्या कितना लिखा है, एट जीरो एट्टी लिखा हुआ है। सो एट्टी का हमको क्या चाहिए, अभाज्य गुणनखंड। और ये जो नियम हम सीखने वाले हैं, ये तो अभाज्य गुणनखंड हो गया, ठीक है। और जो नियम सीख रहे हैं गुणनखंडन वृक्ष के जरिए, ये क्या है, गुणनखंडन वृक्ष के जरिए अभाज्य गुणनखंड हम निकाल रहे हैं, ठीक है। सो देखते हैं अस्सी का निकालना है, तो पहले हम क्या कर लेंगे, अस्सी लिखेंगे, ठीक है, ओके। अब देखिए अस्सी को कौन सा संख्या से हम भाग कर सकते हैं, अभाज्य संख्या सबसे छोटा वाला। तो सबसे छोटा वाला अभाज्य संख्या अगर हम देखते हैं तो इस तरह से हम इसको कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे छोटा अभाज्य संख्या कितना होगा, दो होगा। दो से इसको हम भाग करेंगे तो कितना होगा, दो से एट्टी को भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, कितना आ जाएगा, चालीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, फोर्टी आ जाएगा, ठीक है। बॉक्स कर दिया मैंने, फोर्टी आ गया। थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ओके। अब एट्टी को हमने दो से भाग किया तो हमको चालीस मिला, चालीस बार गया। उसी प्रकार से अब हमको क्या करना है, जो चालीस जो है, चालीस को फिर से भाग करना है, कितना से भाग करते हो, देखो चालीस को हम कौन से संख्या से भाग करेंगे, फिर दो से भाग जाता है, मतलब कौन सा संख्या से, अभाज्य संख्या से ही भाग करना है। फिर अब देखिए यहाँ पे अलग अलग संख्या से नहीं भाग करना है आपको, है ना। अभाज्य संख्या दो तो अभाज्य संख्या है, सबसे छोटा अभाज्य संख्या है ना, तो दो से हमने स्टार्ट किया, तो दो से हमने भाग किया तो चालीस मिला, फिर दो से भाग किया, यहाँ पे अब चालीस को दो से भाग करेंगे तो हमको कितना मिलेगा, बीस मिलेगा। कितना मिलेगा, बीस मिल गया, ठीक है। अब देखिए, अब फिर से देखिए अभाज्य संख्या से ही भाग करना है आपको, है ना, अलग अलग संख्या से नहीं। तो अब फिर हम इसको किसने किससे भाग करेंगे, फिर से बीस को दो से भाग कर सकते हैं, तो कर सकते हैं, तो क्या हो जाएगा आपको, ये कितना बार जाएगा, दस बार जाएगा, गया ना दस बार, ठीक है। अब फिर दस को भी हम भाग कर सकते हैं कितना से, दो से, तो दस को दो से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। सो यहाँ पे आ गया पाँच, ओके। अब बच्चों देखिए ये जो पांच जो है अभाज्य संख्या है, आपको तब तक भाग करते रहना है जब तक आपको अभाज्य संख्या ना मिले, है ना, तब तक भाग करते रहिए जब तक आपको अभाज्य संख्या ना मिले। तो पहले हमने दो से अस्सी को भाग किया, चालीस हो गया, फिर दो से चालीस को भाग किया, बीस हो गया, फिर दो से बीस को भाग किया, दस हो गया, फिर दो से पाँच को भाग किया कितना हो गया, और दो से दस को भाग किया कितना हुआ, पाँच। अब लास्ट में हमारे पास क्या आ गया, ये जो लास्ट में क्या आ गया हमारे पास में अभाज्य संख्या आ गया। तो अब हमारा ये काम खत्म हो गया। तो हमको 80 का अभाज्य गुणनखंड क्या क्या होगा, तो 80 का अभाज्य गुणनखंड हम कैसे लिखेंगे, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ 80 का अभाज्य गुणनखंड हम कैसे लिखेंगे, सबको गुणा कर देना है, दो गुणे दो गुणे कितना, दो, एक दो तीन चार, और इसको भी जो भी अभाज्य संख्या है, ये तो अभाज्य संख्या है, तो दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे पाँच। तो आपको 80 का अभाज्य गुणनखंड कितना है, 80 का अभाज्य गुणनखंड कितना है, 80 का अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड, ठीक है। सो इस तरह से हम इसको करते हैं। 80 का अभाज्य गुणनखंड क्या क्या हो गया, दो गुणे दो गुणे दो, चार बार दो लिखना है, उसके बाद पांच लिख देना है, ये हो गया 80 का अभाज्य गुणनखंड। तो इसी प्रकार से और एक आपको बताऊंगा कि इसको हम कैसे करते हैं, ठीक है। इसको मैं मिटा देता हूं, उसके बाद दूसरा वाला देखेंगे, इसको मैं मिटा दे रहा हूं। ये 80 का गुणनखंड आप लिख लेंगे कैसे करना है। ये क्या है, वृक्ष के जरिए, वृक्ष के गुणनखंडन वृक्ष बोलते हैं इसको, गुणनखंड वृक्ष बोलते हैं, इससे हम इसको किया, ठीक है। अब हमारे पास में दो नंबर पे मैं एक और संख्या लूंगा, दो नंबर वाला संख्या, इसको लेता हूं हंड्रेड, कितना लूंगा, हंड्रेड लूंगा, एक सौ, एक सौ का आपको करना है, सौ का करना है, तो सौ का भी ऐसा ही करिए। आप यहां से स्टार्ट कर देता हूं सौ, यहाँ पे मैंने सौ लिखा, ओके। सौ को कित-, कौन सा संख्या से भाग कर सकते हैं, सौ को हम दो से भाग कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, यस, दो, दो से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, सौ को दो से भाग किया तो हमारे पास कितना आ जाएगा, पचास आ जाएगा, ठीक है। अब फिर पचास को कितना से, पचास को फिर से दो से भाग जाता है, मतलब अभाज्य संख्या से ही भाग करना, ठीक है। तो छोटा वाला संख्या हम स्टार्ट कर रहे हैं दो से, अब ये कितना आ जाएगा, पच्चीस, कितना आ गया, पच्चीस। अब देखिए पच्चीस जो है दो से भाग नहीं जाता है, सो दो से भाग नहीं जाता है, तो अब उसके बाद वाला अभाज्य संख्या को देखना है। दो के बाद बाद वाला अभाज्य संख्या कौन सा है, तीन है। क्या तीन से भाग जाता है, नहीं जाता है। चार से जाता है, नहीं जाता है। तो पांच से देखिए तो ये कितना से जाएगा, अब पांच दूसरा अभाज्य संख्या है, इसको हम पांच से भाग करेंगे तो ये कितना जाएगा, ये भी पांच आ जाएगा, ठीक है, ये भी पांच आ गया। तो ये देखिए एक वृक्ष जैसा दिख रहा है, इसलिए इसको बोला है वृक्ष, ओके, गुणनखंडन वृक्ष बोला गया। अब हमारे पास में कौन कौन सा, कौन कौन सा संख्या आ गया, एक सौ का गुणनखंड, ओके, अभाज्य गुणनखंड क्या क्या हो जाएगा एक सौ का। सो ये हो गया दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे पाँच, तो हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा, सौ का अभाज्य गुणनखंड क्या हो जाएगा, दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे पाँच। तो इस प्रकार से आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया अभाज्य गुणनखंड, ओके। एक विधि मैंने बताया कि अभाज्य गुणनखंड ये जो है वृक्ष के जरिए, गुणनखंड वृक्ष के जरिए हम इस प्रकार से करते हैं। अब यहाँ पे दूसरी विधि को देखेंगे। दूसरा विधि क्या लिखा गया है, बार बार भाग देकर गुणनखंड निकालना होता है, ठीक है। सो अब यहाँ पे हमने क्या लिखा, गुणनखंड वृक्ष के जरिए हमने किया, गुणनखंडन वृक्ष के जरिए। अब यहाँ पे हम करेंगे बार बार भाग देकर वाला, ठीक है। सो पहला एक तो नंबर लेता हूं और नंबर लेके आपको करके बताऊंगा क्या होता है। सो मैं ले, ले रहा हूं नंबर 880, 880 नंबर ले रहा हूं, ठीक है। 880 आपको नंबर दिया गया है, इसको आपको क्या करना है, बार बार भाग दे के इसका गुणनखंड निकालना है, अभाज्य गुणनखंड निकालना है, ठीक है। गुणनखंड नहीं, अभाज्य गुणनखंड, ठीक है। सो बार बार भाग दे के कैसे स्टार्ट करते हैं इसको, देखिए इस प्रकार से आपको करना है। यहाँ पे आपने 880 लिखा, ठीक है। अब देखना है सबसे छोटा अभाज्य संख्या कौन सा है, सबसे छोटा अभाज्य संख्या 2 है, तो 2 से इसको भाग जाता है कि नहीं जाता है, देखते हैं जाता है क्योंकि लास्ट में 0 है, 2 से भाग जाएगा, 2 से भाग जाएगा तो ये 4 4 0 440 हो गया, ओके। अब क्या करना है, फिर देखना है कि 440 जो है इसको भी भाग देना है, लेकिन आपको देखिए सबसे छोटा अभाज्य संख्या क्या है, 2 है, 2 से इसको फिर से जाता है कि नहीं जाता है वो देखना है, 2 से भाग जाता है इसको, 2 से भाग जाएगा तो क्या हो जाएगा, टू टू जीरो, दो सौ बीस आ गया, ठीक है, 220 आ गया। फिर से भाग देना है, देखिए बार बार भाग देना मतलब आपको भाग देते रहना है, तब तक भाग देना है जब तक अभाज्य संख्या ना निकले, ठीक है, ओके। अब फिर इसको क्या है, 220 लास्ट में 0 है तो 2 से भाग जाएगा ही जाएगा, एक एक शून्य कितना हो गया, 110 हो गया 220 को। अब फिर इसको हम भाग करेंगे, इसको फिर भाग करेंगे, देखिए 110 को कौन सा संख्या से भाग जाता है, छोटा अभाज्य संख्या देखना है ना, 2 से जाता है तो 2 से ही भाग करना है, 2 से भाग जा रहा है, ठीक है। तो कितना बार जाएगा, ये जाएगा 55 टाइम, कितना बार, 55, ओके, 55 बार। सो अब देखिए, अब जो 55 जो है ये विषम संख्या है, तो 2 से तो भाग जाएगा नहीं है, ओके। तो चेक करिए 3 से जाता है कि नहीं जाता है। 3 से भाग जाने के लिए मैंने आपको सिखाया था, ओके, विभाज्यता की जांच को मैंने सिखाया था, टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी को सिखाया था, तो उसको अगर आपको याद है तो आप बता सकते हो। दोनों संख्या को जोड़ने से 10 हो रहा है, 10 तो 3 से भाग जाता नहीं है, इसका मतलब ये 3 से भाग नहीं जाएगा, 4 से तो भाग जाएगा नहीं। अब 5 से देखते हैं। सो ये संख्या क्या है, 5 से भाग जाएगा, यस, 5 से भाग जाएगा, कितना बार जाएगा, 5 से जाएगा 11 बार, कितना बार, 11 बार, कितना बार गया, 11 बार गया, ओके। अब आप इसको यहां तक छोड़ सकते हो क्योंकि आपको पता चला 11 जो है अभाज्य संख्या है, तो यहां तक छोड़ सकते हो, ठीक है। सो हमको सब मिल गया, अभाज्य संख्या मिल गया। तो आपको क्या लिखना है, अब आपका आंसर हो जाएगा 880 को, 880 का अभाज्य संख्या क्या क्या है, दो गुणे दो, कितना बार दो, चार बार दो, और पांच गुणे ग्यारह, पांच गुणे ग्यारह। तो ये हो गया आपका अभाज्य संख्या, किसका, 880 का, 880 का अभाज्य संख्या हो गया। इसके बाद मैं आपको कुछ काम करने के लिए दे रहा हूं, आपको इस इधर में भी दूंगा और उधर में भी दूंगा। तो यहां पे तो आपको ऑलरेडी लिखा हुआ है क्या है, 80 का, अस्सी का आपको क्या करना है, होमवर्क करना है। अस्सी का गुणनखंड वृक्ष के जरिए आपको अभाज्य गुणनखंड निकालना है अस्सी का। और दूसरा किस, कितना है, नौ सौ पंद्रह का भी क्या है, अभाज्य गुणनखंड निकालना है। कौन सा विधि से, गुणनखंड वृक्ष से। तो यहाँ पे और एक, यहाँ पे दो प्रश्न दूंगा आपको। यहाँ पे एक वाला प्रश्न जो होगा जिसको आपको करना है वो है आपके पास में पाँच सौ बीस, कितना है, पाँच सौ बीस को आपको करना है, ठीक है। पाँच सौ बीस को हम देखेंगे, आपको इसको करना है कौन सा मेथड से, बार बार भाग देके। और दो नंबर कितना है, दो नंबर को आपको मैं दूंगा ओनली सिक्सटी, ओके। सिक्सटी को बार बार भाग करके आपको उसका अभाज्य गुणनखंड लिखना है, ठीक है। सो बच्चों यहाँ पे मैंने दो विधि सिखाने की कोशिश किया कि अभाज्य गुणनखंड हम कैसे निकालते हैं, एक बार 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 भाग दे के, मतलब बार बार भाग दे के और गुणनखंड वृक्ष के जरिए कैसे उसको हम देखते हैं, इसको आपको मैंने बताया। सो आशा करता हूँ ये वाला चीज़ समझ में आया होगा और आप अपना जो काम मैंने दिया है उसको करके मुझे दिखाएंगे। अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching, God bless you.